नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल neetesh pandey में।
सभी साथियों को नमस्कार, मैं अभिषेक आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल neetesh pandey में। साथियों, DELED THIRD SEMESTER में अभी तक आपने 11 क्लासेस अच्छी तरीके से देखी हुई हैं, जिसमें मैंने आपको बेसिक से जितने भी आपके क्रमवार क्रमवार तरीके से सारी चीज़ें बताई हैं। अब जो आपके रिमेनिंग पार्ट ऑफ सिलेबस का जो रिमेनिंग पार्ट बचा हुआ है वो आपको बताया जाएगा। सारी क्लासेस अब अच्छी तरीके से रेगुलर तरीके से चलाई जाएंगी, जिसमें आपका रिमेनिंग पार्ट जो भी बचे हैं सेशन, वो सारी चीज़ें आप आपके करवा दी जाएंगी, क्योंकि आपके पेपर नज़दीक आ रहे हैं तो सारी चीज़ें आप आपको अच्छी तरीके से करवाई जाएंगी। तो जो भी चीज़ें आपको दिक्कत कर रही हैं वो आप कमेंट बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइए, उन पे वीडियो ज़रूर बनाया जाएगा। और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे, इस वीडियो में आपको share तथा लाभांश पढ़ाया जाएगा, अंत तक बने रहिएगा वीडियो के। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने अन्य मित्रों तक शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन।
DELED THIRD SEMESTER में आज का यह वीडियो लेक्चर share and labhas, share और लाभांश से रिलेटेड है। ये आपके सिलेबस में मेंशन्ड है, इसीलिए मैं यह वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। इसमें मैं एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है आपके पेपर में, तो जो टॉपिक बचे हुए हैं आपकी सिलेबस में वो अब सारे मैं करवाने जा रहा हूँ। जो, जो भी आपके टॉपिक बचे हैं वो सारे अब आपके पूरे हो जाएंगे। इसमें क्या-क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है सारी चीज़ें आज डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने अन्य मित्रों तक ज़रूर वीडियो को शेयर कीजिएगा, ठीक है। और हमारे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कीजिएगा। तो सबसे पहले जो इस, इस टॉपिक में जो, जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं वो सब मैं आपको बताऊंगा, क्वेश्चंस भी लगवाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ है पूंजी किसे कहते हैं। शेयर मार्केट पूरा इसमें पढ़ना है कि पूरा चीज़ें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने के लिए सारी चीज़ें इसमें बताएंगे। पूंजी, पूंजी की डेफिनेशन देखते हैं क्या होता है। कंपनी में लगाया गया पूरा धन उसकी पूंजी कहलाता है। कोई भी कंपनी है, जैसे आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट करें, उसमें जो आप अपनी पूंजी लगाएंगे, जो पूरा आप उसमें धन लगाएंगे, वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा भाई पूंजी कहलाएगा, ठीक। जैसे आपने कोई भी बिजनेस स्टार्ट किया या आपने नहीं, मतलब कोई भी स्टार्ट कर सकता है, तो उसमें जो लग, धन लगाया जाता है उसे क्या कहते हैं? पूंजी, ठीक। अब देखिए, अब वो कंपनी है, अब इस शेयर किसे कहते हैं? पहला चीज़ है ना शेयर। पूंजी को प्रायः समान मूल्य की इकाइयों में बांट दिया जाता है, प्रत्येक इकाई को शेयर कहते हैं। अब मान लीजिए एक आपने कोई कंपनी स्टार्ट की, ए कंपनी, कौन सी? ए कंपनी को स्टार्ट की, ठीक।
अब उसमें आपने पूंजी लगाई सौ रुपये, कितने, सौ रुपये आपने क्या लगाई पूंजी। अब उसको प्रत्येक प्रकार को समान मूल्य की इकाइयों में बांट दिया जाए, तो इसके जो है, इसके हमने शेयर बांट दिए समान मूल्य में, तो इसके कितने दस शेयर मान लिए, बांट दिए, यानी सौ बटा दस हो जाएगा, यानी दस शेयर बन गए, दस शेयर बन गए प्रत्येक समान मूल्य के। जो भी उसमें हमने धन लगाया, पूंजी लगाई, उसके हमने समान समान इकाई में बांट दिए उसको, तो उसके दस दस रुपए के मतलब कि शेयर बन गए। ठीक, तो इसे क्या कहते हैं, शेयर हो गया। ठीक, अब क्या कहते हैं, शेयरधारी एंड अंशधारी। शेयर खरीदने, अब ये दस दस रुपए का एक शेयर बन गया और कंपनी में कुल कितने शेयर हैं, दस शेयर हैं। तो अब इनको जो खरीदेगा वो क्या कहलाएगा, शेयरधारी या अंशधारी कहलाएगा। शेयर खरीदने वाला व्यक्ति कंपनी का शेयरधारी या अंशधारी कहलाता है। ठीक, अंकित मूल्य, अंकित मूल्य कैसे कहते हैं, जिस मूल्य पर शेयर कंपनी द्वारा जारी किया जाता है उसे समतुल्य या अंकित मूल्य या फेस वैल्यू कहते हैं। जैसे आप जैसे दस रुपये का शेयर बताया बनाया इन्होंने कि सौ रुपये की हमारी पूंजी लगी थी, हैं, उसमें दस दस रुपये के शेयर बने, तो दस रुपये क्या हो गए, अंकित मूल्य हो गया उस कंपनी का सब, या फेस वैल्यू, अंकित मूल्य या फेस वैल्यू इसको कहते हैं। तो ये एक एक नंबर की डेफिनेशन आ सकती है, तो आप इनको नोट कर लीजिएगा अपनी कॉपी में, ठीक है, और इनको बस एक बार देख लीजिएगा परीक्षा से पहले, आपको सब याद हो जाएगी। तो समझ गए, मैंने आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू सारी चीज़ें बता दी। अगला देखते हैं भाई, बाजार मूल्य किसे कहते हैं। बाजार मूल्य जिस मूल्य पर शेयर खुले बाजार में खरीदा और बेचा जाता है उसे शेयर का बाजार मूल्य कहते हैं। अब भाई जो जिस मूल्य पर, जैसे आपने शेयर मार्केट देखा होगा, जिस मूल्य पर शेयर खुले बाजार में खरीदा और बेचा जाता है, मान लीजिए दस रुपये में बेच खरीदा जा रहा है और कुछ देर बाद ये ग्यारह रुपये में हो गया, तो ये खरीदा गया दस में, बेचा गया ग्यारह में, तो ये क्या हो गया, जिस मूल्य पर शेयर खुले बाजार में खरीदा और बेचा जाता है। अब आप एक समय में दस रुपये में ही खरीदेंगे और दस रुपये में बेच देंगे, तो दस रुपये क्या हो जाएगा, इसका बाजार मूल्य हो जाएगा। ठीक, जिस मूल्य पर शेयर खुले बाजार में खरीदा और बेचा जाता है उसे शेयर का बाजार मूल्य कहते हैं। मान लेते हैं आज दस रुपये है मूल्य, तो कोई भी शेयर है उसका दस रुपये मूल्य है, तो दस रुपये क्या हो गया, बाजार मूल्य। और कल ग्यारह रुपये हो जाएगा, तो ग्यारह रुपये में ही आप खरीद सकते हैं और ग्यारह रुपये में ही बेच सकते हैं, तो ग्यारह रुपये क्या हो गया, बाजार मूल्य हो जाएगा। ऐसे ही मतलब कि कुछ भी हो सकता है, रेट कुछ भी हो सकता है, जिस मूल्य पर खरीदा जाएगा शेयर और जिस मूल्य पर बेचा जाएगा, तो वो दोनों चीज़ें क्या कहलाएंगी, बाजार मूल्य कहलाएंगी। ठीक है, अगला देखते हैं। अब देखते हैं भाई लाभांश किसे कहते हैं।
देखते हैं, जब कंपनी को वर्ष के अंत में लाभ होता है, आपने कोई कंपनी खोली, उसमें आपने पूंजी लगाई, ठीक है, और बढ़िया बिजनेस शेयर बांटे, सबके सब लोगों ने शेयर खरीद लिया, ठीक, तो उसको अब वो कंपनी चले गई भाई, तो उसमें लाभ का जो लाभ होता है तो पहले पढ़ लेते हैं। जब कंपनी को वर्ष के अंत में लाभ होता है तो लाभ का कुछ भाग नई मशीनें खरीदने या टैक्स आदि में आरक्षित कर दिया जाता है। शेष लाभ को शेयरधारियों को उनके द्वारा खरीदे गए शेयरों को अनुपात में बांट दिया जाता है। इस लाभ को लाभांश कहते हैं या अंकित मूल्य पर प्राप्त होता है। तो कहने का मतलब यह है कि आपने कोई कंपनी, मतलब कोई ये कंपनी ए है, ठीक, क्या है, ए कंपनी है, कितने इसमें आप पूंजी लगाई सौ रुपये की और दस शेयर बना दिए तो दस दस रुपये सब में बांट दिए, ठीक ठीक, दस दस रुपये बांट दिए, ठीक। अब फिर ये कुछ देर बाद वर्ष के अंत में एक साल बाद ये कंपनी हो गई दो सौ बीस रुपये की। कितने की हो गई, दो सौ बीस रुपये की हो गई, ठीक। और इसने इसमें कुछ भाग यानी बीस रुपये मान लो कंपनी में जो पुर्जे खराब हो जाते हैं, टैक्स एक्स के लिए इत्यादि के लिए ये अलग कर दिया गया, बचे कितने, दो सौ रुपये। अब दो सौ रुपये इन सब में फिर से बढ़ जाएंगे, जो हम जो जिन्होंने शेयर लगाए थे इन्होंने ए, उन सबको मिल जाएंगे, यानी बीस बीस रुपये सबको मिल जाएंगे। तो बीस बीस रुपये क्या हो गया, लाभांश हो गया, प्रत्येक को मिलेंगे, जिसके शेयर हैं जिस अनुपात में है उस अनुपात में उसको मिल जाएंगे, ठीक है। तो यही कहने का मतलब है कि एक कंपनी है, एक कंपनी उसमें जो भी पूंजी लगाई जाती है, फिर वर्ष के अंत में जो उसमें लाभ होता है तो उसका कुछ अंश तो रख दिया जाता है भाई, उसके पुर्जे टैक्स वगैरह नई मशीन खरीदने में, इन सब में कुछ अंश रख दिया जाता है, और जो शेष लाभ होता है उसको शेयरधारियों में बांट दिया जाता है। इसी जो जो ये, जो ये बांटा जाता है इसी को क्या कहते हैं, लाभांश कहते हैं, ठीक। इस लाभ को क्या कहते हैं, लाभांश कहते हैं। तो आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक। और भी कुछ चीज़ें हैं और जो आप समझ लीजिए, दलाली शेयर के बाजार मूल्य पर ली या दी जाती है, उसके अंकित मूल्य पर नहीं। दलाली क्या होता है भाई, जब आप शेयर मार्केट का थोड़ा डीप नॉलेज लेंगे तो उसमें क्या होता है, जब आप शेयर खरीदेंगे तो जो आपका शेयर खरीदवाता है, मतलब कि जो आपके शेयर जो खरीदवाता है आपके, ऐसे थोड़ी ना कोई भी ले सकता है, हैं, तो उसके लिए आपका डीमेट अकाउंट वगैरह बनता है। तो वो सब मतलब कि जो आपको खुलवा शेयर का बिकवाता है या खरीदवाता है तो उसको दलाल कहते हैं, ब्रोकर कहते हैं। वो क्या करता है, शेयर आपके खरीदवाता है और और बिकवाता है। तो खरीदवाने और बिचवाने में जो भी चीज़ें कुछ अंश ले लेता है उसे क्या कहते हैं, दलाली कह लेते हैं कि ब्रोकरेज दलाली ले लेता है, अपने अपना कुछ पैसे लेगा भाई, नहीं तो क्यों तुम्हारे शेयर खरीदवाएगा कोई भी कंपनी से, ठीक। मतलब बीज का काम जो भी चीज़ें दलाली ले लेगा तो क्या कहलाता है, दलाली शेयर के बाजार मूल्य पर ली या दी जाती है, संकित मूल्य पर नहीं, ठीक। बाजार मूल्य पर ली जाती है, कितने में, ठीक, दलाली जो है बाजार मूल्य पर ली जाती है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, दलाली किस पर ली जाती है, बाजार मूल्य पर ली जाती है। और किसी शेयर को बेचने पर प्राप्त राशि बाजार मूल्य माइनस दलाली। जो को मान लीजिए आपने शेयर खरीदा था उसको आप बेचना चाहते हैं तो बाजार मूल्य जो भी आज जिस रेट में आपने सौ रुपये में मान लिया बेचिया, ठीक, सौ रुपये में बेचा और दलाली दस रुपये है तो कितना आपको मिलेगा, नब्बे रुपये मिलेगा, ठीक, आपने अगर शेयर बेचा है, ठीक। और किसी शेयर को खरीदने पर खर्च की गई राशि, अब मान लीजिए आपने किसी ने शेयर खरीदा, ठीक, तो सौ रुपये में खरीदा और दलाली भी दस रुपये, तो आपको जो सौ रुपये का शेयर है वो एक सौ दस में पड़ेगा। तो इसका मतलब यही है, किसी शेयर को खरीदने पर खर्च की गई राशि बाजार मूल्य प्लस दलाली। तो आप समझ गए दलाली क्या होता है। तो ये सब चीज़ें शेयर और लाभांश में चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी। अब इस पर बेस्ड जो कुछ क्वेश्चन है बहुत ही आप, वो मैं आपको करवा देता हूँ, तो आपका ये चैप्टर पूरा पूरा अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मैं करवाता हूँ आपके लिए। अगला प्रश्न देखते हैं भाई, दस परसेंट ऋण पत्र पर, दस परसेंट ऋण पत्र पर रुपये सौ का रुपये अस्सी पर उपलब्ध है, ठीक है। वार्षिक लाभांश की गणना कीजिए। तो ये वाला प्रश्न कैसे करते हैं आइए देखते हैं भाई। रेट इसकी दस परसेंट है, कोई ऋण पत्र है जो सौ रुपये उसका मूल था, ठीक, और अब वो अस्सी में उपलब्ध हो गया, सौ रुपये उसका रेट था, अब वो किस कितने में मिल रहा है, मतलब एक शेयर है जो सौ रुपये का था लेकिन इस समय बाजार मूल्य अस्सी है पर उपलब्ध है, तो उसका वार्षिक लाभांश की गणना कीजिए। तो इसको कैसे करते हैं देखते हैं। सबसे पहले लिख लेते हैं ऋण पत्र का अंकित मूल्य, अंकित मूल्य कितना है, ये पहले सौ रुपये था तो ये सौ रुपये है, ठीक। और बाजार मूल्य कितना है ऋण पत्र का, सॉल्यूशन, ऋण पत्र का बाजार मूल्य ये कितना है भाई, ये सौ रुपये का था लेकिन अब मिल रहा, उसका अंकित मूल्य सौ रुपये है, अस्सी रुपये में मिल रहा है, मैंने मतलब बाजार मूल्य क्या है अस्सी रुपये में। तो इसके लाभ की गणना, लाभांश की गणना करनी है हमको, ठीक है। तो और क्या लिखेंगे अब, दर अंकित मूल्य पर बाजार दर कितनी है इसकी, दस परसेंट भाई इसकी बाजार दर है। अंकित मूल्य पर बाजार दर कितनी है, दस परसेंट। तो दस परसेंट बाजार दर से दस परसेंट बाजार दर है, तो इसका मतलब क्या हुआ, चूँकि यानी अस्सी रुपये में बाजार है, अस्सी रुपये निवेश करने में, निवेश करने पर लाभ कितना है, लाभ कितना है दस रुपये। ठीक, चूँकि अस्सी रुपये निवेश करने पर बाजार लाभ कितना दस रुपये, इसलिए एक रुपये निवेश करने पर एक ही नियम लगा देते हैं, लाभ कितना हो जाएगा दस बटा अस्सी हो जाएगा। इसलिए हमको निकालना कितना है, सौ रुपये निवेश करने पे, यही हमको निकालना है। लाभ की दर है, लाभ हो जाएगा दस बटा अस्सी गुणे सौ। यहाँ से सॉल्व कर लें इसको, जीरो से जीरो काटेंगे, सौ बटा आठ, यानी इसको सॉल्व करेंगे बारह पॉइंट पाँच जीरो इसका आ जाएगा। तो लाभ प्रतिशत क्या हो जाएगा, लाभ प्रतिशत जो है आपका बारह पॉइंट पाँच जीरो परसेंट इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, तो कहने का मतलब ये है कि इसका एक का बाजार मूल्य सौ रुपये था लेकिन अस्सी में मिल रहा है, तो वार्षिक लाभांश की गणना क्या करना है, तो मतलब अंकित मूल्य उसका सौ रुपये है लेकिन बाजार मूल्य इस समय अस्सी रुपये है, तो अंकित मूल्य पर बाजार दर कितना है, दस परसेंट है, ये बता रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि अस्सी रुपये अगर हम निवेश करेंगे तो लाभ हमको दस रुपये मिलेगा, दस, क्योंकि दस परसेंट की रेट है। तो हम एक रुपये निवेश करेंगे तो क्या हो जाएगा, दस बटा अस्सी, एक एक नियम, और इसलिए सौ रुपये निवेश करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस बटा अस्सी गुणे सौ। तो इससे क्या निकलेगा, हमको बारह पॉइंट पाँच जीरो का लाभ होगा। ठीक, यही आपको पूछ रहा है परसेंट का। अगला प्रश्न देखते हैं भाई। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है, यदि एक क्रेता को एक शेयर का अंकित मूल्य दस रुपये और बाजार मूल्य चालीस रुपये प्रति शेयर बताया गया। एक भाई कोई विक्रेता है जो मतलब खरीदता है, क्रेता मतलब खरीदता है शेयर, एक शेयर का अंकित मूल्य कितना बताया, दस रुपये, अंकित मूल्य दस रुपये है और बाजार मूल्य कितना है, चालीस रुपये प्रति शेयर। तो क्रेता को तीन सौ शेयरों के लिए क्या मूल्य देना पड़ेगा, तीन सौ शेयर के लिए उसे क्या मूल्य देना पड़ेगा ये आपको बताना है, तथा शेयरधारी को क्या लाभ होगा, लाभ भी बताना है, जबकि उसने शेयर अंकित मूल्य पर खरीदा था। शेयर कितने में खरीदा था, अंकित मूल्य पर खरीदा था। तो इसको कैसे करते हैं ये देखते हैं। तो इसको सबसे पहले लिख लेते हैं, एक शेयर का प्रति शेयर बोला है, एक शेयर का अंकित मूल्य कितना है ये हम लोग लिख लेते हैं पहले, कितना है दस रुपये, और एक शेयर का बाजार मूल्य कितना है ये भी लिख लेते हैं लोग। बाजार मूल्य कितना है चालीस रुपये। ठीक, ये दोनों चीज़ें हम जो लिखा है प्रश्न में वो जरूर लिख लेते हैं। ठीक है, तो तीन, अब शेयर कुल कितने हैं तीन सौ शेयरों के लिए, मतलब तीन सौ शेयर हैं कुल, तो क्रेता को तीन सौ शेयरों के लिए क्या मूल्य देना पड़ेगा, तो तीन सौ शेयरों के लिए देय मूल्य, तीन सौ शेयरों के लिए देय मूल्य कितना होगा, देय मूल्य चाहे लिखें चाहे क्रय मूल्य लिखें, यानी तीन सौ अंकित मूल्य कितना है दस से गुणा कर देंगे दस, यानी तीन हज़ार रुपये उसको देना पड़ेगा। ठीक, और कह रहा है तथा शेयरधारी को लाभ लाभ पूछ रहा है। ठीक, तो प्राप्त क्या हो जाएगा, शेयरधारी को प्राप्त राशि क्या हो जाएगी, शेयरधारी को जब मतलब ये इसने तीन हज़ार रुपये में खरीदे और जब बेचे वो तब कितने में बेचे, चालीस रुपये में बाजार मूल्य चल रहा है तब बेच दिए उसने, यानी तीन सौ गुणे चालीस यानी चार तीन बारह हज़ार रुपये के बेच दिए। तो अंकित मूल्य पर खरीदा था तभी तो हमने अंकित मूल्य से गुणा किया था। ठीक है, शेयरधारी को लाभ बताना है तो लाभ क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा प्राप्त राशि माइनस देय मूल्य, जो कितना दिया था उतना घटा देंगे। प्राप्त राशि बारह हज़ार में बेच दिया भाई और ख़रीदा तीन हज़ार में था, तो हमको लाभ नहीं पता चल जाएगा कितना बचेगा, बारह में से तीन के नौ हज़ार रुपये उसको शेयरधारी को लाभ मिल जाएगा। ठीक, तो आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आया होगा। ठीक है, अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है। एक व्यवसाय में राम, श्याम और मोहन क्रमशः पाँच हज़ार कमा छः हज़ार तथा चार हज़ार रुपये लगाते हैं। यदि उन्हें कुल अठारह सौ का लाभ होता है तो राम तथा मोहन को कितने रुपए का लाभ होता है। बहुत ही आसान प्रश्न है। ठीक है, तो इसको कैसे सॉल्यूशन करते हैं, इसका इसको कैसे हल करते हैं देखते हैं। ठीक, तो सबसे पहले लिखते हैं राम, श्याम तथा मोहन का लाभ में अनुपात। इनका लाभ में अनुपात कितना है, क्रमशः कितना है, पाँच हज़ार, छः हज़ार तथा चार हज़ार। कितना है, पाँच हज़ार कॉमा छः हज़ार कॉमा चार हज़ार। इतना इतना इन्होंने पैसे लगाए, पाँच हज़ार, छः हज़ार और चार हज़ार। तो इनका अनुपात क्या हो जाएगा, तीन जीरो से कट जाएंगे तीनों, कितना हो जाएगा पाँच अनुपात छः अनुपात चार। ये इनका लाभ में अनुपात हो गया। तो कुल अनुपात कितना हो गया, कुल अनुपात पाँच छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह, यानी पंद्रह हो गया। ठीक, ये लाभ में अनुपात है पंद्रह, छः पाँच ग्यारह, इसको ऐसे लिख सकते हैं पाँच प्लस छः प्लस चार, यानी ग्यारह अनुपात कुल होगा, ये लाभ का अनुपात है। चूँकि ग्यारह छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह, सॉरी पंद्रह हो जाएगा। पंद्रह जो है वो किसके बराबर है, अठारह सौ का लाभ होता है, तो अठारह सौ के बराबर होगा, तो एक बराबर कितना हो जाएगा, अठारह सौ बटा पंद्रह, काटेंगे पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, जीरो, यानी एक बराबर एक सौ बीस के बराबर होगा। ठीक, एक बराबर किसके बराबर होगा, एक सौ बीस। तो अब पूछ क्या रहा है, राम तथा मोहन को कितने रुपए मिलेंगे, तो राम को मिले रुपए, अतः राम को मिले रुपए कितना है इनका शेयर, पाँच, पाँच शेयर है, तो एक बराबर एक सौ बीस, तो पाँच बराबर कितना हो जाएगा, पाँच गुणे एक सौ बीस। समझ में आया भाई। राम का शेयर कितना था, पाँच था ना, चूँकि एक बराबर एक सौ बीस है तो पाँच बराबर क्या हो जाएगा, पाँच गुणे एक सौ बीस, तो बारह पच्चीस से साठ, यानी छः सौ रुपये इसको राम को मिलेंगे। ठीक है, ऐसे ही और किसको मिले, मोहन को कितने रुपए मिले, तो मोहन को मिले रुपए कितने रुपए मिले मोहन को, राम श्याम मोहन पाँच छः चार, यानी चार रुपये मिले, चार रुपये मिले तो एक बराबर एक सौ बीस है तो चार बराबर कितना हो जाएगा, चार गुणे एक सौ बीस, बारह चक्कू अड़तालीस, चार सौ अस्सी रुपये में मोहन को मिले। अगर ऐसे ही पूछे भाई राम श्याम को कितने मिले, तो शाम का कितना हिस्सा छः, तो एक बराबर एक सौ बीस, तो छः बराबर क्या हो गया, बारह, एक सौ बीस गुणे छः, यानी बारह छः बहत्तर, सात सौ बीस रुपये उसको मिलेंगे। और जब तीनों को जोड़ोगे तो पंद्रह से हुई, पंद्रह सौ हुई, अठारह सौ ही आएगा। ठीक है, तो ऐसे ये प्रश्न आपका सॉल्व होगा, क्योंकि आपके प्रश्न में केवल राम तथा मोहन को ही पूछा है तो हम राम और मोहन का ही निकालें। अगर आप तीसरा श्याम का भी पूछे तो श्याम का भी हिस्सा भी निकाल सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये वाला प्रश्न समझ में आया होगा। तो ये तीन प्रश्न थे, आपको बेसिक से सारी चीज़ें बता दी। ऐसे ही प्रश्न आ सकता है, बन सकता है, वैसे आता नहीं है लेकिन आ सकता है आपके पेपर में। ठीक है, तो आशा करता हूँ आपके पेपर, अब आपका सिलेबस सारी सारी क्लासेस अच्छी तरीके से चलेंगी और जितना भी आपके रिमेनिंग पार्ट बचा है THIRDSEMESTER में, वो सारी चीज़ें अब आपके लिए कंप्लीट करवा देंगी, पेपर तक सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको एक लाइक कीजिए और अपने अन्य मित्रों तक ज़रूर बता दीजिए सबको कि क्लासेस चल रही हैं सारी, तो आप शेयर ज़रूर कीजिएगा वीडियो को और कमेंट में भी बताइए कि आपको समझ में आ रहा है और क्या आगे की क्लासेस करवानी चाहिए, ये भी आप कमेंट में ज़रूर बताइए कि आगे के भी कौन-कौन चीज़ें आपको नहीं समझ में आ रही हैं, तो उस सब्जेक्ट की मैं पहले उस जो टॉपिक की है वीडियो मैं पहले बना दूं ताकि आपकी एक बेहतर तैयारी हो सके।
ठीक है। जो भी चीज़ें आपको नहीं समझ में आ रही हैं गणित में, वो आप कमेंट कमेंट के थ्रू बता सकते हैं, तो उन टॉपिक की वीडियो मैं पहले ले आऊँगा ताकि आपको आपकी तैयारी अच्छी हो सके और आप बेहतर अंक पा, पा सकें। यही हम सबका प्रयास है कि आपके अच्छे नंबर आए। तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने अन्य मित्रों को जरूर शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगली CLASS में, तब तक के लिए नमस्कार।